हेलो दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि collector kaise bane. तो दोस्तों collector के बारे में जानने से पहले सबसे पहले हम आपको collector के बारे में कुछ बेसिक जानकारी बता देना चाहते हैं। दोस्तों एक collector को हम डीएम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर District Collector के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों एक collector को पूरे ज़िले का एक सीनियर अधिकारी के रूप में जाना जाता है। दोस्तों एक collector का काम पूरे ज़िले में होने वाले कामों को देख रेख करना होता है, यानी कि एक ज़िले का जो कंट्रोल होता है वो एक collector के पास होता है। दोस्तों एक collector को समाज में सम्मान के साथ साथ एक अच्छी खासी सैलरी भी दे दी जाती है। तो दोस्तों अगर आप भी एक collector बनना चाहते हैं, दोस्तों अगर आपका सपना है कि आगे चल के आप एक collector बनना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आपको collector के बारे में पता होना चाहिए कि collector कैसे बनते हैं, इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन सा एग्ज़ाम देना होता है और उस एग्ज़ाम को आप कितनी बार दे सकते हैं, इसका exam pattern कैसा होता है, कितने पेपर कराया जाता है, इंटरव्यू कैसा होता है और एक collector बनने के बाद आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरे डिटेल्स में आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel Career Focus 2.0 में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि collector के लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर आप भी एक collector बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा। दोस्तों आप किसी भी इंडिया के कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं। दूसरा योग्यता आपकी ये पास होना चाहिए कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए। दोस्तों आप भारत के नागरिक रहेंगे तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी कि तभी आप collector के एग्ज़ाम दे के आप collector बन सकते हैं। इसके बाद आता है आपकी आयु सीमा। दोस्तों अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपकी उम्र 21 से 32 वर्ष। इसके बाद यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपकी उम्र 21 से 35 वर्ष। यदि आप एसटी एससी कैंडिडेट हैं तो आपकी उम्र 21 से 37 वर्ष। यदि आप विकलांग कैंडिडेट हैं तो आपकी उम्र 21 से 42 वर्ष होनी चाहिए इस एग्ज़ाम को देने के लिए। इसके बाद आइए आपको बता देते हैं कि collector बनने के लिए आपको कौन सा एग्ज़ाम देना होता है। दोस्तों अगर आप collector बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यूपीएससी द्वारा आयोजित सीएससी एग्ज़ाम यानी कि सिविल सेवा एग्ज़ाम को आपको देना होता है। आइए आपको बता देते हैं कि इस एग्ज़ाम को आप कितनी बार दे सकते हैं। दोस्तों अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आप छः बार इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। यदि आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आप इस एग्ज़ाम को नौ बार दे सकते हैं और यदि आप एस टी एस सी या फिर आप विकलांग कैंडिडेट हैं तो आप बारह से पंद्रह बार इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो दोस्तों आइए आपको पूरे डिटेल्स में बताते हैं कि आप collector कैसे बन सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी collector बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इंडिया के किसी भी कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होगा। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपको यूपीएससी एग्ज़ाम के लिए आवेदन करना होगा। आवेदन करने के बाद आपका प्रारंभिक परीक्षा कराया जाता है। दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा में हम आपको बता देना चाहते हैं वहाँ पे आपका दो पेपर कराया जाता है।
उसमें आपको दो दो सौ मार्क के आपके दो पेपर कराए जाते हैं, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन वहाँ पे आपसे पूछे जाते हैं। दोस्तों पहले एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद, यानी कि प्रारंभिक एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आपका मुख्य एग्ज़ाम कराया जाता है। मुख्य परीक्षा में आपको नौ पेपर कराए जाते हैं, जिसे हमने दो भागों में बांटा गया है। दोस्तों सब पहले में आता है आपका क्वालिफाइंग। दोस्तों क्वालिफाइंग में आपका दो पेपर कराया जाता है। क्वालिफाई में आपको तीन तीन सौ मार्क के दो पेपर कराए जाते हैं। दोस्तों यह सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क है, इसमें आपको मेरिट में आपका इसमें नंबर नहीं जोड़ा जाता है। और दूसरा है आपका मेरिट पेपर। मेरिट पेपर में आपका सात पेपर कराया जाता है, जो कि ढाई ढाई सौ मार्क के सारे पेपर होते हैं। दोस्तों सभी पेपर के कुल मार्क्स लगभग सत्रह सौ पचास मार्क इसमें होते हैं। दोस्तों जैसे ही आप मुख्य परीक्षा को क्वालिफाई कर लेते हैं, इसके बाद आपका इंटरव्यू लिया जाता है। इंटरव्यू को क्वालिफाई करने के बाद आपको एक कलेक्टर बना दिया जाता है। तो दोस्तों ये आपको बता देते हैं, जो बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि एक कलेक्टर की सैलरी कितनी होती है। दोस्तों अगर हम बात करें कलेक्टर की सैलरी की, तो इनकी सैलरी लगभग अस्सी हज़ार से लेके लगभग ढाई लाख रुपए तक इनकी सैलरी, मंथली सैलरी होती है। इसके अलावा गवर्नमेंट द्वारा इन्हें काफ़ी सारे भत्ते भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि आप कलेक्टर कैसे बन सकते हैं, कौन सा एग्ज़ाम देना होता है और कलेक्टर बनने के बाद आपको सैलरी कितनी मिलती है। तो दोस्तों वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।